नमस्कार, आप सबका बहुत स्वागत है। मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. Kahani Kursi Ki में शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। बिहार में jdu और बीजेपी की सरकार बनना लगभग तय है। nitish kumar कल इस्तीफा देंगे, ऐसी खबरें आ रही हैं और 28 जनवरी यानी परसों nitish kumar का शपथ ग्रहण भी हो सकता है। दोनों पार्टियों के शीर्ष नेतृत्व में सहमति बन चुकी है एक साथ आकर सरकार बनाने के लिए। nitish kumar एक बार फिर बीजेपी के समर्थन से मुख्यमंत्री बनेंगे और भारतीय जनता पार्टी का डिप्टी सीएम होगा, उप मुख्यमंत्री होगा। यानी जो पिछली सरकार थी बीजेपी और jdu की, उसी फॉर्मूले पर अब एक बार फिर दोनों पार्टियां साथ आएंगी। फिर आपको बड़ी खबर हम बता दें, जो सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है वो ये कि पूर्व डिप्टी सीएम सुशील मोदी का नाम सबसे आगे चल रहा है, उनकी प्रमुख भूमिका हो सकती है इस नई सरकार में, लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar ही बने रहेंगे। बीजेपी और jdu के बीच ये डील, ये समझौता पूरा हो चुका है। इस पर दोनों पार्टियों के टॉप लीडरशिप ने अपनी अपनी सहमति दे दी है और अब यह तय है कि nitish kumar महागठबंधन छोड़ेंगे, इंडिया गठबंधन में बड़ी टूट होने जा रही है। nitish kumar एक बार फिर nda का हिस्सा होंगे और मुख्यमंत्री बने रहेंगे बिहार के। भारतीय जनता पार्टी इस बार उनका समर्थन करेगी और पहले जैसे सरकार चला करती थी, अपना उप मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी नीतीश सरकार में बनाएगी। ये बहुत बड़ी खबर है इस वक्त की। और कल nitish kumar इस्तीफा देंगे, ऐसी जानकारी हमें मिल रही है। कल राज्यपाल के पास जाकर वो अपना इस्तीफा त्यागपत्र सौंप सकते हैं और परसों नई सरकार का गठन हो सकता है। परसों एक बार फिर शपथ ग्रहण हो सकता है जिसमें नीतीश एक बार फिर मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। अब ये लगभग तय है, इस, इसमें कहीं अब कोई संशय नजर नहीं आ रहा। सवाल केवल एक टाइमिंग का बचा था और उसको लेकर के भी स्थिति अब साफ हो रही है कि कल nitish kumar इस्तीफा दे सकते हैं और परसों एक बार फिर सरकार बनाने के लिए शपथ ले सकते हैं। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील मोदी का एक बड़ा बयान सामने आया। बीजेपी लीडर सुशील मोदी ने कहा कि राजनीति में किसी के लिए दरवाजे हमेशा के लिए बंद नहीं होते हैं और जरूरत के हिसाब से बंद दरवाजा कभी खुल भी जाता है।
ये कल की बैठक में तो लोकसभा चुनाव की रणनीति पर विचार हुआ और जहां तक देखिए nitish kumar या जदयू का सवाल है तो राजनीति में हमेशा दरवाजा बंद नहीं रहता है।
जी।
जो दरवाजा बंद रहता है आवश्यकता पड़ने पर खुल भी सकता है।
खुल भी सकता है। जी।
अब खुलेगा कि नहीं खुलेगा, क्या होगा, ये मैं नहीं कर सकता हूँ।
जी।
ये हमारा केंद्रीय नेतृत्व तो इन चीज़ों को तय करता है। जैसा मैंने कहा कि अगर दरवाजा बंद होता है तो राजनीति में दरवाजा खुलता भी है।
तो आप देखिए सुशील मोदी के सुर भी पूरी तरीके से बदले हुए हैं। यही भारतीय जनता पार्टी थी और ये वही सुशील मोदी हैं जिन्होंने ये बात कही थी कि nitish kumar के लिए अब नो एंट्री है भारतीय जनता पार्टी में, उनके लिए हमारे दरवाजे हमेशा हमेशा के लिए बंद हो चुके हैं। ये तब हुआ था जब 2022 में nitish kumar ने उनका साथ छोड़कर और जनता का मैंडेट ठुकरा करके आरजेडी के साथ, लालू प्रसाद यादव के साथ जाके सरकार बनाई थी, तब यही कहा था भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं ने, अब बस, अब के बाद फिर कभी नीतीश के साथ नहीं आएँगे। और आज वही नेता कह रहे हैं कि राजनीति में किसी के लिए हमेशा दरवाजे बंद नहीं होते, कभी बंद होते हैं तो खुल भी जाया करते हैं। chirag paswan वो व्यक्ति जिन्होंने nitish kumar के खिलाफ बिगुल फूंके रखा 2020 के चुनाव में, जिन्होंने nitish kumar के उम्मीदवारों के प्रत्याशियों के सामने अपने उम्मीदवार उतारे और बहुत बड़ा क्रेडिट उनको जाता है कि अगर अपने न्यूनतम टैली पर, न्यूनतम नंबर पर jdu पहुँची 45 पर, तो उसके बहुत बड़े कर्ता धर्ता chirag paswan थे। और आरोप यह भी लगाया था nitish kumar ने उस वक्त कि उनको उनके खिलाफ खड़ा करने वाली भारतीय जनता पार्टी थी। अब जब एक बार फिर nitish kumar nda में आ रहे हैं, तब chirag paswan क्या सोचते हैं, chirag paswan इसके लिए सहमत है या नहीं, यह भी जानना बहुत दिलचस्प होगा। chirag paswan से हमारे सहयोगी की बातचीत देखिए।
हमारे साथ हैं एलजेपी रामविलास के नेता chirag paswan। चिराग जी, जो राजनीतिक उथल-पुथल बिहार में है, रात मीटिंग भी हुई है बीजेपी के नेताओं की, आपके पास भी खबरें आई होंगी, आप भी जा रहे हैं दिल्ली, किस मकसद से जा रहे हैं?
देखिए, मकसद तो खैर वैसे भी अब चुनाव समीप हैं लोकसभा के, और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से इस विषय को लेकर कई बार हम लोग की बातचीत हुई है, टेलीफोनिक बातचीत हुई है, but it's time now to sit across the table and finalise things. तो उस विषय को लेकर भी अब चर्चा होनी है। अप्रैल में अगर मतदान होना है तो मार्च में अधिसूचना आ ही जाएगी, तो अब ऐसे में सीट शेयरिंग को भी लेकर अब समय आ, कम बचा है, तो उसको लेकर भी चर्चाएँ होनी है। मौजूदा परिस्थिति में राजनीतिक कई हलचलें हैं, उसको लेकर भी चर्चा मेरी शीर्ष नेतृत्व भाजपा से हो रही थी। कल भी मेरी गृह मंत्री जी से बातचीत हुई। आने वाले दिनों में संभावित मुलाकातें भी इन तमाम विषयों को लेकर होगी। दिल्ली में आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि दो चार बैठकें होंगी और चीज़ें और क्लियर होंगी।
तो आप लोग के पास क्या जानकारी है, nitish kumar nda में आ रहे हैं, ये तो अब लगभग तय माना जा रहा है।
देखिए, कयास तो इस तरीके के लगाए जा रहे हैं, जानकारी मीडिया के माध्यम से भी, भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से भी कई तरीके की जानकारियों को हम लोग के समक्ष रखा गया है, जिस पर अभी चर्चा हो ही रही है। जैसा मैंने कहा कि एक बार तमाम परिस्थितियां क्लियर होती हैं, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास भी अपना रुख स्पष्ट करेगी।
आपका जाहिर है शुरू से विरोध रहा है nitish kumar को लेकर, आप अपनी बात रखते रहे हैं, लेकिन एक बार फिर nitish kumar अब आपके साथ होंगे तो क्या आपकी क्या रणनीति होगी?
देखिए, मुझे लगता है अभी भी ये हाइपोथेटिकल है, बहुत अगर मगर से उलझा हुआ ये सवाल है। पार्टी ने हमेशा से एक स्पष्ट रुख गठबंधन को लेकर, अपनी नीतियों को लेकर, अपने सिद्धांतों को लेकर रखा है। मैं चाहता हूं कि कुछ दिनों में जैसे ही सारी परिस्थिति क्लियर होती है, पार्टी पुनः एक स्पष्ट रुख इन तमाम बदली हुई परिस्थितियों को लेकर आपके सामने रखेगी। मुझे लगता है कि एक बार क्लियर हो जाए, जब गठबंधन होता है कई दलों के नेताओं का आना जाना उस गठबंधन में लगा रहता है, और ख़ास तौर पे चुनाव के वक्त तो ज़रूर ऐसी परिस्थितियां हम लोगों ने बनते देखी हैं। ना ये पहली बार है, ना ये आखिरी बार है।
तो chirag paswan कुछ खुलकर अभी कहने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन इतना उन्होंने बता दिया कि गृहमंत्री से उनकी बातचीत हुई है। तो जो भी समझौता हुआ है नीतीश कुमार के साथ वो उनको बता तो दिया गया है, लेकिन अभी वो कुछ पर स्पष्ट कुछ कहना नहीं चाह रहे हैं। हमारे मेहमान Kahani Kursi Ki के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं राहुल महाजन जी, स्वागत है सर आपका। समीर चौगांवकर साहब, नरेश कौशिक जी, सर आपका बहुत स्वागत है। और पटना से नीतीश चंद्र जुड़ रहे हैं हमारे साथ। पहले एक खबर, एक अपडेट हम उनसे ले लें। नीतीश, कल रात भर देर सिलसिला चला मीटिंगों, मीटिंग्स का, बैठकों का। आज सुबह से क्या आप वहां पर सुन रहे हैं राजनीतिक गलियारों के अंदर?
देखिए, कल जो अमित शाह के घर पर बैठक हुई थी उसकी खबरें सुबह में आ चुकी हैं और जो हमारे सूत्र हैं वो बता रहे हैं कि उसमें ये तय हो चुका है कि nitish kumar nda में आ रहे हैं, वो मुख्यमंत्री रहेंगे, बीजेपी की तरफ से दो डिप्टी सीएम होगा और पहले जो एक ढांचा था, जो जिस तरह का अनुपात था कमोबेश वही सब कुछ रहेगा। तो सारी बातें स्पष्ट हो चुकी हैं। विधानसभा चुनाव साथ-साथ कराने की भी बातें आ रही थी लोकसभा के साथ, लेकिन बीजेपी इसके लिए तैयार नहीं हुई है। तो अब ये लगभग तय हो चुका है कि nitish kumar nda में आ रहे हैं। हालांकि कैमरे पर कोई अभी खुलकर नहीं कह रहा है, लेकिन सुशील मोदी ने थोड़ी देर पहले जो भी बयान दिया है, उन्होंने कैमरे पर कहा है कि बंद दरवाजा खुल भी सकता है। तो ये संकेत, पहला संकेत सुशील मोदी की तरफ से तो आ ही गया है और ये बात अब कैमरे पर भी सामने आने लगी है एक तरह से कि अब nitish kumar जो है वो nda में आ रहे हैं। बिहार बीजेपी में दरअसल देखिए दो धड़ा है। कुछ नेता जरूर ये चाह रहे थे, उनका ये कहना था कि nitish kumar के नेतृत्व में अभी आगे बढ़ना ठीक नहीं होगा, नुकसान होगा, एंटी इनकम्बेंसी उनको लेकर के है। लेकिन आखिरकार केंद्रीय नेतृत्व की बातों को मान लिया गया और ये कहा गया कि अभी लोकसभा चुनाव सबसे बड़ी प्राथमिकता है और इसलिए उसको ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया जा रहा है। तो लोकसभा चुनाव में nitish kumar यदि साथ होंगे तो ऐसे में जो पिछला प्रदर्शन था 40 में से उनचालीस सीटों को हासिल करने का, इसकी उम्मीद है बीजेपी को। और जाहिर है बीजेपी कोई खतरा उठाना नहीं चाहती है, कोई रिस्क लेना नहीं चाहती है और इसी के तहत ये सारी प्रक्रियाएं हो रही हैं।
जी।
और jdu को भी पता है कि अभी यही समय है बार्गेनिंग करने का, लोकसभा चुनाव के बाद ये सारी परिस्थितियां नहीं रहेंगी। jdu की तरफ से कई और मसले भी रखे गए हैं, पूरी कोशिश की गई अपनी तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा बात मनवाने की, लेकिन अभी तक जो जानकारी आई है, जो नतीजे सामने आए हैं, उसमें ये बिल्कुल तय हो चुका है कि nitish kumar nda में आ रहे हैं।
जी, खबरें तो ये हैं कि 24 से 48 घंटे के अंदर शपथ ग्रहण की तिथि भी सामने आ जाएगी। मुमकिन है अगले दो दिनों में हम nitish kumar को पहले इस्तीफा और फिर शपथ लेते हुए दोबारा एक बार मुख्यमंत्री की देख पाएं। दूसरी ओर लालू यादव के खेमे में क्या चल रहा है, आ, कुछ पता चला वहां से आपको? वो भी जरूर कोशिश कल रात तक कर रहे थे कि nitish kumar को किसी तरीके से मना लिया जाए। खबरें हैं कि उन्होंने अपने सारे विधायकों को पटना बुला रखा है।
जी हाँ बिल्कुल, लालू यादव भी एक्टिव हैं, जाहिर है सब कुछ उनकी जानकारी में भी है और चूंकि अब तो काफ़ी हद तक बातें साफ हो चुकी हैं, संकेत मिल चुके हैं, उनकी जानकारी में भी सारी बातें हैं, तो लालू यादव की तरफ से भी कोशिशें हो रही है। अपने पार्टी के जो कोर टीम है उसके साथ लगातार उनकी बैठकें चल रही हैं और तमाम जो दूसरे विधायक हैं उनको भी पटना में कहा गया आने के लिए। ज़रूर उनकी कोशिश होगी। स्पीकर उनकी पार्टी का है अवध बिहारी चौधरी, तो लालू चूंकि जोड़ तोड़ में माहिर रहे हैं, एक पुराना अनुभव है, मजे हुए नेता हैं, तो ऐसे में लालू यादव बिल्कुल आसानी से इस सारी परिस्थिति को अपने हाथ से निकलता जाता देख नहीं देख सकते। ये अलग बात है कि लालू यादव के लिए राह बहुत आसान नहीं है, मुश्किलें भी होंगी और चूंकि jdu में सेंधमारी की जो कोशिश इससे पहले भी खबरें आती रही हैं उसमें कामयाबी नहीं मिली है। अभी चूंकि jdu को तोड़ना मुश्किल इसलिए भी है क्योंकि jdu में अधिकतर लोग, लगभग सभी लोग चाहते हैं बीजेपी के साथ जाना और ये चीज़ें पहले से महसूस की जाती रही हैं। सबको पता है कि बीजेपी के साथ जाने से उनकी सीट ज़्यादा सुरक्षित रहेगी।
जी।
देश में अभी जो माहौल है, नरेंद्र मोदी को लेकर जो सोच है, राम मंदिर के बाद की जो लहर है, उस लहर पर हर कोई सवार होकर निकलना चाहता है, इसलिए लालू यादव के लिए बहुत मुश्किल होगा, लेकिन उनकी कोशिश जरूर होगी। उनके निशाने पर jitan ram manjhi हो सकते हैं। jitan ram manjhi जरूर अभी nda के बारे में खुलकर कह रहे हों, लेकिन jitan ram manjhi पर उनकी कोशिश हो सकती है। चार विधायक हैं उनके, बड़ा ऑफर दे सकते हैं। कई जो नेता हैं उनको लोकसभा के टिकट की बात कही जा सकती है। तो साम दाम दंड भेद हर कुछ लालू यादव आजमाएंगे, ये भी बीजेपी भी मानकर चल रही है, इसलिए हर तरफ से किलेबंदी की जा रही है और निश्चित रूप से लालू यादव भी पूरी तरह से सतर्क हैं।
सब कुछ चलेगा अभी। और शायद इसीलिए कोई बहुत ज्यादा देर नहीं करना चाहता, इसलिए ये चर्चाएं हैं कि कल या परसों के अंदर आप पूरी तरीके से एक राजनीतिक यू टर्न फिर से nitish kumar का देख सकते हैं। नीतीश, आप रहिएगा हमारे साथ। देखिए, कल कैबिनेट की मीटिंग थी जिसको चेयर किया मुख्यमंत्री nitish kumar ने और उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav उसमें मौजूद थे। बताया जा रहा है इतनी छोटी कैबिनेट की मीटिंग बिहार में हाल के वर्षों में देखी नहीं गई। पंद्रह मिनट के अंदर मीटिंग खत्म हो गई, ब्रीफिंग होती थी उसके बाद हर बार, कल वो ब्रीफिंग नहीं हो गई, नहीं हुई क्योंकि यही सवाल पूछा जाता। आज गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम के मौके पर nitish kumar और tejashwi yadav बस एक कुर्सी की दूरी पर दोनों बैठे हुए थे, लेकिन nitish kumar ने देखा भी नहीं tejashwi yadav की तरफ। राहुल जी, जो खबरें हैं वो ये बता रही हैं, दो दिनों के अंदर जो स्क्रिप्ट लिखी जा रही है आपको उसका क्लाइमैक्स देखने को मिल सकता है।
देखिए, nitish kumar को ये सारा कुछ भी पता चला होगा कि किस तरह से जो आरजेडी है वो सेंधमारी की कोशिश कर रहा है, उससे भी ये बैड ब्लड जो है वो बढ़ा होगा। उससे पहले भी जिस तरह से आरजेडी ने जो वादे nitish kumar से किए थे, मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि nitish kumar को उन्होंने ये स्वप्न दिखाया था या ये सपना दिखाया था कि वो जो हैं एक जो गठबंधन विपक्ष का है उसके प्रधानमंत्री के दावेदार होंगे, और वो जब पूरा नहीं हुआ तो nitish kumar का वैसे भी मोहभंग आरजेडी से हो गया था और उनको अपनी आगे की राजनीति जो है वो करनी थी और उसमें उनको लगता है कि बीजेपी का साथ ज़्यादा बेहतर होगा। हम अगर nitish kumar की राजनीति देखें 1995 से जब समता दल बना था, समता पार्टी बनी थी। तो तब से अगर आप तक देखेंगे तो नीतीश कुमार कई बार लोकसभा, कई बार विधानसभा चुनाव हारे हैं और उसके बाद फिर खड़े हो गए हैं, उससे ज़्यादा सशक्त हो गए। इसीलिए मैं उनको सर्वाइवर बोलता हूँ इस पॉलिटिक्स का। और ये दाव भी जो उन्होंने चलाया, आप खुद देखिए ललन सिंह को किस तरह से उन्होंने अलग किया। ललन सिंह आरजेडी के सारे के साथ अलाइन थे, उन्होंने किस तरह से बाकी नेता जो कि बीजेपी के समर्थक हैं उनकी अपनी पार्टी में उनको अपने आसपास ले आए हैं, वो किस तरह से उन्होंने ये पूरा कोशिश जो दिखी है, बड़ी सिस्टमेटिक कोशिश है बीजेपी के साथ।
हम्म।
नेगोशिएट करना आसान नहीं था बीजेपी के साथ कि मैं मुख्यमंत्री पद भी मेरा बना रहे, आगे के लिए भी राजनीति बने रहे। अब बीजेपी के साथ जब वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे तो उनको केंद्र में भी उनकी पार्टी को कुछ ना कुछ मिलेगा। तो ये सारा उन्होंने एक साथ किया।
टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। उन्होंने शायद ऐसा मौका चुना है जब उनको मालूम है कि बीजेपी को उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, लोकसभा के चुनाव में जाने से ऐन पहले।
बिल्कुल है। देखिए क्या हो रहा था बिहार में, आपने देखा जातीय जनगणना बिहार में हुई, बीजेपी को उससे लेके बहुत खतरा लग रहा था। आप अगर पॉलिटिक्स को भी देखें तो आरजेडी का जो यादव वोट है वो, जबकि यादव वोट यूपी में जो है वो एसपी से हट के बीजेपी की तरफ मुड़ा पिछले चुनावों में, लेकिन बिहार में ऐसा नहीं हुआ। बिहार में यादव वोट बाकायदा आरजेडी के साथ रहा, बिल्कुल हिला नहीं। अब अगर जातीय जनगणना के बाद ऐसा माना जाता है कि नीतीश कुमार जो है अति पिछड़े वर्ग के सबसे बड़े नेता माने जाते हैं बिहार में, अगर वो सारा एक साथ हो जाता और बीजेपी को इसका नुकसान होता तो बिहार में जो उनकी गणित है पूरा, जो वो जो आंकड़ा वो 400 का पाना चाहते हैं वो पूरा बिगड़ जाता। तो ऐसे में बीजेपी के लिए भी ये जरूरी था कि वो जो है नीतीश कुमार के साथ जाएं, और नीतीश कुमार की राजनीति के लिए भी जरूरी है। देखिए नीतीश कुमार पे को अपनी राजनीति आगे नहीं दिखाई दे रही थी, वो आरजेडी के साथ आगे चलकर अपनी राजनीति नहीं चला पाते, तो इसलिए भी उनके लिए भी ये जरूरी था कि वो बीजेपी के साथ आए, उनका मुख्यमंत्री पद बचा रहेगा उन्हें।
वो इस इंडिया गठबंधन में भी ना अपना भविष्य देख रहे थे और ना इस गठबंधन का शायद कोई भविष्य देख रहे देख रहे थे। अब उनको ये ज़ाहिर है लग रहा होगा कि आने वाले चुनाव में हवा किस ओर बह रही है, और अब चूँकि असल मौसम वैज्ञानिक का रामविलास जी तो रहे नहीं, तो तमगा उन्हीं को दिए रहे लोग, तो उन्होंने शायद हवा का रुख पढ़ लिया होगा। नरेश जी,
देखिए किस तरह से राजनीति बदलती है। आज से कुछ महीने पहले नीतीश कुमार जो इंडिया गठबंधन बना था उसके एक प्रमुख संयोजकों में से थे और ये कहा जा रहा था कि इनको तो अब, अब जो इंडिया गठबंधन है इसका उनको प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया जाएगा। और अब देखिए कि किस तरह से राजनीति बदली है। अब वो इंडिया गठबंधन को छोड़कर वो nda की तरफ आ रहे हैं। और ये देखिए राजनीति और तरह से भी देखिए आप कि nda गठबंधन, इंडिया गठबंधन लगता है बिखर रहा है। वहां पर हमने दो दिन पहले बात की थी बंगाल में, जहां ममता बनर्जी ने यह तय किया कि वो अब इस गठबंधन में कम से कम बंगाल में कोई सीट वो किसी और पार्टी को नहीं देगी, सारी सीटों पर वो खुद लड़ेंगी। उसके बाद में इसी तरह का बयान पंजाब से आया आम आदमी पार्टी की तरफ से। तो एक तरफ से जो है इंडिया गठबंधन बिखर रहा है, दूसरी तरफ से जो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाला जो nda गठबंधन है वो उसमें मजबूती आ रही है। तो ये अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण संकेत है आने वाले चुनावों का, किस तरह से हवा बदलती है। nitish kumar के बारे में तो हम जानते हैं कि वो हर तरह से हर तरह की बाजी पलटते हैं और पलटते रहे हैं, और अब जो है वो अपना अपना फ़ायदा देखकर आए हैं। और उनको कल तक हमें ये लग रहा था कि सारा किस्सा शायद मुख्यमंत्री की कुर्सी पर अटकेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनकी वो शर्त लगता है स्वीकार कर ली है और वो मुख्यमंत्री बने रहेंगे। उसके बाद तो फिर उनके पास कुछ है नहीं। लेकिन मैं एक एक वर्ड ऑफ क्वेश्चन जिसे कहते हैं हम पत्रकारिता में, वो ज़रूरी है कि nitish kumar की जो साख है वो कोई बहुत अच्छी नहीं है, और अब इस बार जो उन्होंने पलटा खाया है उसके बाद तो साख उनकी और गिरेगी। तो ये ज़रूरी नहीं है कि उनकी वजह से भारतीय जनता पार्टी वाले गठबंधन को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, कुछ इससे नुकसान भी हो सकता है।
जी
कम से कम nda को ये को में कम से कम nitish kumar की अपनी पार्टी को नुकसान इसमें हो सकता है।
देखिए, नहीं, बात आपने बिल्कुल ठीक कही। जहां तक क्रेडिबिलिटी का सवाल है, अब आप क्या किसी पर भरोसा करें? nitish kumar का पर जनता भी तो अब सवाल उठाएगी। वैसे अगर देखिए तो ये जो चुनाव हुआ 2020 के अंदर, जो ओरिजिनल मैंडेट आया जनता का, वो jdu बीजेपी की सरकार के लिए था। उस लिहाज से आप देखें तो आप कहेंगे कि भाई ये तो अब ठीक हो रहा है, ये तो इंसाफ है कि जिन जिस गठबंधन को जनता ने वोट किया था उसकी सरकार दोबारा बनेगी। लेकिन nitish kumar ने पहले भी जनता के आदेश को झुटलाया, धोखा दिया, वही उन्होंने 2020 में फिर से किया एक बार फिर। अब वो आगे कब क्या कर दें इस पर तो हमेशा सवाल खड़ा रहेगा। भारतीय जनता पार्टी लेकिन जरूर इस बात को समझती होगी समीर जी, और जो भी इनके बीच में अरेंजमेंट बनेगा चुनाव में जाते वक्त, पहले लोकसभा में और उसमें उसके बाद विधानसभा में, इसका ख्याल जरूर रखा जाएगा कि बीजेपी उसमें बड़े भाई की भूमिका में शायद आपको दिखाई दे।
देखिए, अगर nitish kumar फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ मुख्यमंत्री बनते हैं तो nitish kumar की बिहार के अंदर एक मुख्यमंत्री के रूप में वही हैसियत होगी जो महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री बनने के बाद एकनाथ शिंदे की है। एकनाथ शिंदे जिस प्रकार से एक कठपुतली मुख्यमंत्री और पूरा राज्य का प्रशासन जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के पास है, वैसा ही बिहार में होने हो, होगा। मुख्यमंत्री nitish kumar बनेंगे, लेकिन सारे बड़े विभाग भारतीय जनता पार्टी के पास रहेंगे। और यह तय है कि भारतीय जनता पार्टी इस बार nitish kumar के शर्तों पर nitish kumar को nda में एंट्री नहीं देगी। आप देखिए, जब nitish kumar की भारतीय जनता पार्टी को जरूरत थी या nitish kumar को जब भारतीय जनता पार्टी ने सपोर्ट किया था, सबसे छोटा दल होने के बाद भी jdu को भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री का पद नीतीश को सम्मान दिया था। लोकसभा में भी बराबर सीटें लोकसभा की दी थी। nitish kumar को पूरा सम्मान भारतीय जनता पार्टी ने बिहार में दिया था। उसके बाद भी nitish kumar ने बिना किसी कारण के तुरंत पलटी मारकर लालू के साथ सरकार बना ली थी। और उसके बाद उन्होंने कारण कहा था कि भारतीय जनता पार्टी jdu को तोड़ने की कोशिश कर रही है, आर सीपी सिंह को के माध्यम से तोड़ने की कोशिश कर रही है। मुझे लग रहा है अब नीतीश कुमार फिर पलटी मांग रहे हैं, तो नीतीश कुमार किस आधार पर भारतीय जनता पार्टी के पास जा रहे हैं? क्या नीतीश कुमार को डर खत्म हो गया कि भारतीय जनता पार्टी आगे उनकी पार्टी में तोड़ नहीं करेगी? मुझे ऐसा लगता है कि अगर भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार को ले रही है तो भारतीय जनता पार्टी ने स्पष्ट कह दिया होगा कि लोकसभा चुनाव में हम बड़े भाई की भूमिका में रहेंगे, हम सीटों का निर्धारण करेंगे और विधानसभा चुनाव में भी नहीं, नहीं, किसी भी स्थिति में नहीं होगा।
कोई बराबरी का मामला नहीं, बराबर बराबर सीटें भी।
भारतीय इतना है, अगर नीतीश कुमार लौट के आते हैं तो भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार से कम से कम चार से पांच ज्यादा लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। विधानसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी बड़ी पार्टी रहेगी और नीतीश कुमार को यह कह दिया गया होगा कि जब विधानसभा चुनाव होंगे और सरकार बनेगी तो मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी का बनेगा, आप मुख्यमंत्री नहीं रहोगे, ये तय है।
जी
और अब मुझे ऐसा लगता है कि नीतीश कुमार के लिए आने वाला समय बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन यह भी एक मुझे आश्चर्य लग रहा है कि जिस तरीके से रातों रात सरकार बदल जाती थी, अब नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी इतना ओपनली दो दिन का समय क्यों ले रहे हैं? मुझे लग रहा है कि अगर ये करना होता तो नीतीश कुमार देर रात को इस्तीफा देते, सुबह शपथ ग्रहण भी हो जाता, किसी को खानों खान भनक भी नहीं लगती। इतना ओपनली करके 48 घंटे का समय भारतीय जनता पार्टी नीतीश को क्यों दे रही है और नीतीश कुमार भी ये समय क्यों ले रहे हैं, मुझे मेरे समझ के परे है। ऐसी स्थिति में तो रातों रात सरकार पलट जाती, विपक्ष को मौका भी नहीं मिलता लालू को समझने का, इस्तीफा होता और रातों रात शपथ ग्रहण भी होता, सरकार भी बन जाती।
देखिए, वो तब होता है जब आपको इतनी गोपनीयता बरतनी होती है, आपके पास समय कम होता है कि दूसरे को मौका नहीं देना है।
बीजेपी उसके लिए जान, बीजे, बीजेपी उतना जानती है, गोपनीयता बरतती है और ऐसी स्थिति में तो गोपनीयता बरती ही जाती है। इतना स्पेस आप लालू को नहीं दे सकते जब ये आप जानते हो कि लालू सबसे बड़ी पार्टी है, उसके पास कांग्रेस का समर्थन है।
कहीं ऐसा तो नहीं कि देखिए ये सब चर्चाएं, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी सब जगह चल रही हैं, सब जगह लोग अपनी अपनी बातें कह रहे हैं कि आने वाले दिनों में tejashwi yadav को और राबड़ी देवी को ईडी का समन पहुंचा हुआ है, उनसे ईडी को पूछताछ करनी है, तो उनके ऊपर भी दबाव बहुत है, उनके भी हाथ बंधे हुए हैं, ऐसा लगता है।
देखिए, मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि भारतीय राजनीति में जो है इस कारण से कि कोई किसी के साथ चला गया उसकी छवि पे कोई असर पड़ता है। इसमें मैं आपको दर्जनों एग्जाम्पल दे सकता हूँ, यहाँ उत्तर भारत के भी और दक्षिण भारत के भी, जब विभिन्न क्यों, अगर आप बताइए,
ऐसा उदाहरण तो राहुल जी नहीं होगा कहीं, ऐसा उदाहरण तो कहीं नहीं है भारत की
ऐसा उदाहरण तो
बीएसपी बीएसपी की आपने देखा बीएसपी क्या बीजेपी के साथ नहीं गई?
राजनीति में, मुझे याद नहीं आता। नहीं नहीं, वो सवाल वो सर, एक सरकार, एक एक चुनाव के बाद, जनता के आदेश के बाद आप एक
मैं बोल रहा हूँ समाजवादी लेफ्ट ऐसे
बात आप
के बाद एक पलटी, कमाल हो गया है।
देखिए देखिए मैंने कहा ना, बीजेपी के लिए भी और बाकी दलों के लिए भी ऐसा कोई कभी भारतीय राजनीति में एग्जाम्पल नहीं रहा कि वो किसी के साथ ना गए।
बीजेपी ने भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर चुनाव नहीं लड़ा कभी, चुनाव के बाद गठबंधन कर लिया उन्होंने, सीटों का डिस्ट्रीब्यूशन कभी, यहाँ तो नीतीश साथ में मिलकर चुनाव लड़ता है और बाद में सत्ता पलट कर लेते हैं।
देखिए देखिए मैं फिर बोल रहा हूं, देखिए इस तरह से अगर बाई चांस अभी भी बीजेपी को ये जरूरत पड़े कि उनको बीएसपी के साथ जाना पड़े तो वो फिर भी चले जाएंगे। राजनीति में ये कहना कि कोई किसी के साथ नहीं होगा ये बिल्कुल असंभव है।
ये हमने नहीं कहा सर, ये बीजेपी ने कहा कि हमारा इन, इनके साथ आइंदा कोई तालमेल नहीं होगा।
मैं नहीं, मैं ये बोल रहा हूं, फिर भी ये बोलना अलग बात है। और देखिए, बीजेपी जब शुरू में ग्रोथ कर रही थी, जब ग्रो कर रही थी, उसने खुद कहा था कोई राजनीतिक दल अछूत नहीं होता। तो अगर बीजेपी के पुराने नेताओं के ये बयान आप देखेंगे तो आपको स्पष्ट समझ आएगा राजनीति में किसी के साथ जाना या किसी के साथ अलाइन करना, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती।